हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, उम्मीद करती हूँ आप भी मजे में होंगे। दोस्तों आज की रेसिपी है Crispy आलू पकौड़े की। हम झटपट पाँच मिनट बनाएंगे। जब घर पर गेस्ट आ जाए या हमारा खुद कुछ आसान सा Crispy सा खाने का मन करो तो हम ये झटपट बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं आसान से Crispy से आलू के पकौड़े।
चलिए दोस्तों बनाना शुरू करते हैं आलू के Crispy पकौड़े। इसके लिए हमें चाहिए दोस्तों बारीक इस तरीके से स्लाइसेस आलू के। आप इतने मोटे इस तरीके की थिकनेस के आलू के स्लाइसेस लें और इन्हें पानी में भिगो लें, काट के रख लें। साथ में दोस्तों हम बैटर बनाएंगे। बैटर बनाएंगे हम बेसन के साथ। आप बेसन लें, अगर आप बहुत Crispy बनाना चाहती हैं तो उसमें मैदा भी मिक्स कर सकती हैं। अगर आप एक कप बेसन से बना रही हैं तो आप उसमें एक टेबलस्पून मैदा मिक्स करें। ये ज़रूरी नहीं है, आप खाली बेसन से भी बना सकती हैं। साथ में दोस्तों अनारदाना भी ऐड कर दें पकौड़े में तो अच्छा लगता है, नहीं तो हम आमचूर पाउडर ऐड करेंगे, इससे बहुत अच्छा चटपटापन आएगा। अजवाइन बहुत अच्छा फ्लेवर देती है और जीरा भी। साथ में दोस्तों ये है लहसुन पिसा हुआ, आप ताज़ा लहसुन लें, उसे पीस लें। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप हींग ऐड कर सकते हैं। आप आधा टीस्पून हींग पानी में घोल के बैटर में मिक्स करें, नहीं तो मैं लहसुन ऐड कर रही हूँ। साथ में नमक मिर्च हल्दी हमें चाहिए होगी, हरा धनिया और हरी मिर्चें भी। तो चलिए मैंने एक बॉल में दोस्तों डेढ़ कप के करीब लिया है मैंने बेसन, इसमें मैं डेढ़ टेबल स्पून ऐड कर रही हूँ मैदा। अब इसकी सीजनिंग करेंगे। पहले मैंने इसमें हरा धनिया डाला है जो देखने में बहुत अच्छा लगता है, जायका भी अच्छा देता है। साथ में दोस्तों आधा टीस्पून के करीब मैं इसमें अजवाइन ऐड कर रही हूँ जो कि बहुत अच्छा फ्लेवर देती है पकौड़े में अजवाइन हो। अब मैं इसमें क्योंकि लहसुन पिसा हुआ डाल रही हूँ तो मैं हींग नहीं डाल रही। अगर आप हींग खाती हैं हींग डाल लें। आप इसमें डालें एक टेबल स्पून के करीब पिसा लहसुन, एक टीस्पून जीरा, एक टीस्पून के करीब हम इसमें अनारदाना डालेंगे जो इसमें क्रंची इफेक्ट देगा। थोड़ा सी हरी मिर्च बारीक कटी हुई, अगर आप बच्चों के लिए बनानी है तो अवॉइड कर दें, मैंने बिल्कुल थोड़ी सी डाली है। साथ में दोस्तों थोड़ी सी हम इसमें हल्दी ऐड करेंगे, आधा टीस्पून। तो नमक और मिर्च दोस्तों अपने स्वाद के हिसाब से डालें। मैंने इसमें ढाई टीस्पून नमक ऐड किया है। हम सब मसालों को, सूखे मसालों को मिक्स कर लेते हैं बेसन में और पानी ऐड करते हैं। हम एक थिक सा बैटर बनाएंगे जो कि बहुत थिक नहीं होगा और बहुत रनी नहीं होगा। अगर बहुत पतला बैटर होगा तो वो आलू पे कोट नहीं होगा और बहुत थिक होगा तो बहुत थिक कोटिंग होगी और पकौड़े Crispy नहीं लगेंगे। तो आप इस तरीके का बैटर बनाएं जो कि फॉल तो करे लेकिन बहुत तेज़ी से फॉल ना करे। तो जैसे मैंने देखिए आलू का स्लाइस इसमें डिप किया है और इसमें ये बैटर चिपक गया है और इसकी थिन, बहुत थिन लेयर आई है। बहुत थिक लेयर नहीं होनी चाहिए बैटर की पकौड़े पर, नहीं तो बहुत। ये मैं साथ में देखिए इसमें गरम तेल ऐड कर रही हूँ क्योंकि हम पकौड़े तलने वाले हैं और मैंने तेल कढ़ाई चढ़ाई हुई है। आप उसमें से ही एक करछी इसमें तेल डाल दें। गरम तेल डालने से दोस्तों ये बहुत अच्छा टिप है, इससे पकौड़े बहुत Crispy बनते हैं। तो देखिए हमारा बैटर तैयार है, तेल भी गर्म हो चुका है और अब मैं पकौड़े तलूंगी। तो इस तरीके से आप डिप करते हुए गरम तेल में पकौड़े ऐड करें। आप एक साथ पंद्रह से बीस, अगर कढ़ाई बड़ी है तो आप आराम से बहुत ज़्यादा पकौड़े तल सकती हैं। आप काफ़ी सारे आलू के टुकड़े डाल दें बैटर में और एक एक करके उन्हें आप कढ़ाई में डालें।
तो देखिए मैं इसमें सभी आलू के स्लाइसेस ऐड कर रही हूँ और मैंने इस एक साथ 20 पकौड़े कम से कम ऐड किए हैं। इन्हें दोस्तों मैं तेज़ आंच पर ही तल रही हूँ क्योंकि खूब सारे पकौड़े हैं और हीट डिवाइड हो रही है। अगर आप आंच कम कर देंगी तो पकौड़े बहुत तेल पी जाएंगे, तो मैं इन्हें तेज़ आंच पर तल रही हूँ। आप मीडियम से हाई फ्लेम पे पकौड़े को Crispy होने तक फ्राई करें। तो देखिए पकौड़े बनके तैयार हो रहे हैं और बहुत अच्छे से Crispy भी लग रहे हैं। आप इन्हें दोस्तों थोड़ा-थोड़ा चलाते हुए बीच में, ताकि इनकी इवनली कुकिंग हो, इवनली फ्राई हो, तो आप इन्हें चलाती रहें। तो आप देख रही हैं कितने अच्छे से Crispy पकौड़े फ्राई हो गए हैं, आलू भी कुक हो चुके हैं और पकौड़े पे जो बैटर की लेयर है वो भी Crispy होकर फ्राई हो गई है। तो इन्हें दोस्तों मैं निकाल लेती हूँ। आप गर्मा-गर्म पकौड़ों को दोस्तों किसी भी एब्जॉर्बेंट पेपर पे फैला के सर्व करें। इस पर थोड़ा सा चाट मसाला बुरक दें, ये ज़रूरी नहीं है क्योंकि चटपटे तो पहले से ही हैं बहुत पकौड़े। मैं थोड़ा सा चाट मसाला भी सर्व इस पर स्प्रिंकल कर रही हूँ। इसे सर्व कर रही हूँ दोस्तों मैं टमाटो सॉस, हरी चटनी और इमली की मीठी चटनी के साथ। मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको एक Crispy सी रेसिपी बहुत पसंद आई होगी, ईजी और क्विक रेसिपी, आप इसे ज़रूर बनाएंगी। अगली बार दोस्तों नई रेसिपी के साथ मैं आपसे फिर मिलूंगी। तब तक अपना ख्याल रखें दोस्तों, सेहतमंद रहें और मेरा चैनल Cook with Monika ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।